आदाब नाजरीन, मैं हूं आपके साथ मिसबा और आप देख रहे हैं Tasneem TV. चलिए रुक करते इस वक्त की बड़ी खबरों की तरफ। Shraddha कत्ल केस के मुलजिम आफ्ताब पूनावाला के पॉलीग्राफी टेस्ट का दूसरा मरहला शुरू हो गया है। ये टेस्ट दिल्ली के रोहिणी इलाके के फ्रांसिक लैब में किया जा रहा है। आफ्ताब का पॉलीग्राफ टेस्ट बुध को सर्दी और बुखार के बायस मुकम्मल न हो सका, ताहम जुमरात को भी नार्को टेस्ट मुमकिन नजर नहीं आता। पॉलीग्राफ टेस्ट का अमल मुकम्मल होने के बाद ही नार्को किया जाएगा। यहाँ पी टी आई के मुताबिक वजीर दाखिला अमित Shah ने कहा कि इस पूरे मामले पर मेरी नज़र है, जिसने भी Shraddha का कत्ल किया है उसे कम से कम वक्त में सख्त सज़ा दी जाएगी। दिल्ली पुलिस इसके लिए मुसलसल काम कर रही है। दिल्ली के वजीर सत्येंद्र जैन के वकील राहुल मेहरा ने वो दरख्वास्त वापस ले ली है जिसमें उन्होंने जेल की वीडियो को मीडिया पर लीक होने से रोकने की बात की थी। राहुल मेहरा अब इस मामले में दिल्ली हाईकोर्ट से रजू करेंगे। इससे पहले उन्होंने मंगल को दिल्ली के राउस एवेन्यू कोर्ट में अर्जी दाखिल की थी। इस मामले की आज समाअत होनी थी। दूसरी तरफ जस्टिस विकास धवल की बेंच ने तिहाड़ जेल इंतजामिया को नोटिस भेजकर जवाब तलब किया था। मीडिया रिपोर्टर्स के मुताबिक नोटिस में कहा गया है कि अगर जैन व्रत रखते हैं तो उन्हें दिल्ली जेल के कवानीन के मुताबिक खाना दिया जाए। दिल्ली की जामा मस्जिद ने अकेली ख्वातीन के दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। इस नोटिस की एक कॉपी मस्जिद की दीवारों पर चिपका दी गई है, जिसके मुताबिक किसी लड़की या लड़कियों का मस्जिद में जाना मना है। इस हवाले से मस्जिद इंतजामिया ने वजह बताई कि अकेली लड़कियां लड़कों को वक्त देने के बाद मस्जिद में मुलाकात की दावत देती हैं। वो यहाँ डांस की वीडियोस बनाते हैं, हम इस पर पाबंदी लगा रहे हैं। ताहम दिल्ली कमीशन बराए खातून की चेयरपर्सन स्वाति मालीवाल ने इस मामले पर मस्जिद को नोटिस जारी किया है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के राजस्थान आने से पहले कांग्रेस में एक बार फिर जबरदस्त रसाकशी शुरू हो गई है। वजीर आला अशोक गहलोत ने सचिन पायलट पर अब तक का सबसे बड़ा हमला बोलते हुए कहा कि पायलट को वजीर आला कैसे बनाया जा सकता है, जिस आदमी के पास दस एम एल ए ना हो, जिसने बगावत की हो, जिसे गद्दार करार दिया गया हो, लोग उसे कैसे कबूल कर सकते हैं। गहलोत ने कहा कि जिसकी वजह से हम चौंतीस दिन होटलों में बैठे रहे, उस हुकूमत को गिराया जा रहा है। इसमें अमित Shah भी शामिल थे, धर्मेंद्र प्रधान भी शामिल थे। N D T V news channel को दिए गए इंटरव्यू में गहलोत ने पायलट पर हमला किया। वहीं दारुल हुकूमत भोपाल का नया बाजार अगले तीन दिन तक बंद रहेगा। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बार बार तजवीज़ात हटाने की मुहिम से परेशान होकर न्यू मार्केट ट्रेडर्स फेडरेशन ने ये फैसला किया है।
चालान की कार्रवाई के खिलाफ जुमरात की दोपहर ताजिरों ने यक बाद दीगर दुकानें बंद कर दी, जिसकी वजह से बाजार में खामोशी फैल गई। ताजिरों का कहना है कि अगर दुकान के बाहर एक इंच भी सामान रखा जाए तो कॉरपोरेशन कार्रवाई करती है और चालान करती है, जबकि मार्केट में पहले भी कई अफराद ने नाजायज़ तजवीज़ात कर रखी है, उन्हें हटाया नहीं जा रहा है। खातून की मौत के बाद लहू हकीर ने सरकारी अस्पताल में हंगामा कर दिया। इस दौरान एक खातून ने रेजिडेंट डॉक्टर पर कुर्सी फेंक दी। मामला इतना बढ़ गया कि मरीज खातून के घर वाले भागे और डॉक्टर को पीटा। ये मामला बुध की देर रात एक बजे कोटा के एम बी एस अस्पताल का है। ये सारा वाक्य सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गया। इमरजेंसी में बैठे डॉक्टरों की पिटाई के बाद जुमरात को डॉक्टर ने हड़ताल कर दी। मालूमात के मुताबिक छब्बीस साल खातून मरीजा शाइस्ता जुबैर को बुध की सुबह दस बजे इमरजेंसी वार्ड में दाखिल किया गया था। रेजिडेंट डॉक्टर ब्रजलाल बेरवा ने बताया कि खातून मरीज को डेंगू हुआ था। खातून का ब्लड प्रेशर भी नीचे आ रहा था। खातून वार्ड में ज़ेर इलाज थी। शाम सात से आठ बजे के करीब जब खातून की हालत खराब होने लगी तो रिश्तेदारों ने हंगामा खड़ा कर दिया। हरियाणा के रेवाड़ी में अपनी गर्लफ्रेंड की सालगिरह का केक काटने आए मुसलमान कम्युनिटी के एक नौजवान को सिविल अस्पताल में बजरंग दल के कारकुनों ने पकड़ लिया। साथ ही लव जिहाद का खदशा जाहिर करते हुए पुलिस में शिकायत की। सिटी पुलिस ने नौजवान को हिरासत में लेकर पूछगछ की और फिर उसे छोड़ दिया। दरअसल सोनीपत जिले का एक नौजवान बुध को अपनी गर्लफ्रेंड की सालगिरह का केक काटने सिविल अस्पताल जा रहा था। उसकी गर्लफ्रेंड सिविल अस्पताल की किडनी वार्ड में बतौर नर्स काम कर रही है। मुस्लिम नौजवान के साथ उसका एक दोस्त भी था। इतला के बाद सिटी पुलिस भी सिविल अस्पताल पहुंच गई और दोनों नौजवानों को हिरासत में लेकर पूछगछ की। पुलिस ने तमाम पूछगछ के बाद दोनों नौजवानों को रिहा कर दिया।